students question number 12 लेते हैं, बोल रहा है, f of x is equals to x to the power 10 minus 1, if x is less than equal to 1, यहने कि x की value जब 1 से छोटी हो, यह x is equals to 1 हो, तो function क्या लेना, x की power 10 minus 1 लेना है, और जब x की value 1 से बड़ी हो, यहने कि x is greater than 1, तो आपको function क्या लेना है, x square, ठीक है, तो फिर से वही बात बत्चाओ क्या, कि, यह दे x is equals to 1 के left में एक बार चक करोगे की function continuous से की नहीं, और फिर right में चक करोगे की function continuous से की नहीं, ठीक, उसके बाद x is equals to 1 पे चक करोगे, ठीक, चलो, सबसे पहले हम कोई real number लेते हैं, c belongs to r and c is greater, c is less than 1, c one से क्या छोटा है, या आप क्या लिक सकते हो, कि x is less than 1, तो x is less than 1, तो x is सबी real numbers के लिए, function कान सा चलेगा, ये उपर वाला, यानि कि यहाँ पर आ जाएगा, f of x is equals to x की पावर 10 minus 1, सुनों स्टुनेट्स, ये पॉलिनोमिल फंक्शन ही तो है, ठीक, अरे भया, ये पॉलिनोमिल है, x की पावर क्या है, positive, integer है, तो ये क्या है, पॉलिनोमिल फंक्श पॉलिनोमिल फंक्शन इस आलवे स्कॉंट्नियों स्यानिक, अब लिखें ये नीचे, for x is less than 1, this function is polynomial, so this function is always continuous for every value of c, where c is less than 1, ठीक, ये तो ये फंक्शन, x is equals to 1 के left में continuous हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक, अब हम कहां निकालेंगे इसको, c is greater than 1 के लिए, या आप बोल सकते हो, x is greater than 1 के लिए, अब 1 के दाय हाथ में चेक करो, 1 के right hand side में चेक करो, ये function continuous है की, नहीं, तो ध्यान से चेक करो, x is greater than 1 के लिए, x is greater than 1 के लिए function क्य क्या होगा आपका, x is greater than 1 के लिए भी ये function क्या है, अब problem कहा है, problem है, सिर्फ x is equals to 1 पे बच्चों, तो ध्यान से चेक करिए, की, x is equals to, x is less than 1 पे continuous है, x is greater than 1 पे continuous है, अब problem के लिए, x is equals to 1 पे है, आपको, 1 पे clear नहीं के function, और ध्यान से चेक करो, function के definition 1 पे क्या हो रिए, ठी है, तो हम, कहां चेक करेंगे, इसकी continuity, इसकी continuity हम चेक करेंगे, x is equals to 1 पे, तो, अब हम इसकी continuity चेक करने जारें, at x is equals to, 1 पर, x is equals to 1 पर, x is equals to 1 पर, हम निकालेंगे बच्चों क्या, left-hand side limit, and left-hand side limit is what, limit, x approaches to 1, minus, यहाने के, 1 की तरफ आ रहे हो, आप कहां से, left-hand side से, और च चेक करोगे, function की value, किसको approach कर दीए, यहीं मतलब होता है, limit निकालने का, तो, limit x approaches to 1, minus, f of x, ठीक है, f of x, आप ध्यान से, चेक करिए, x is less than, 1 होना चाहिए, हाँ पर है न, आप left-hand side, x is less than 1, के लिए function क्या होगा, function होगा, 1 minus, ठीक function होगा, क्या, x is less than 1 के लिए, यही तो function होगा, उपर आला, f of x की जगा क्या रखो गया, x की power 10, minus 1, अब मेरी बात, आंसर सुनो, एक बाब बताओ, सुनो, 1 की power कुछ भी हो, आंसर 1 नहीं आता है, देखो, 1 की power 2, क्या होगा, 1 into 1, answer 1 आएक, 1 की power 3 का मतलब क्या 1, ठीक है, तो आंसर क्या होगा, और 1 की power 10 का क्या मतलब होगा, 1 into 1 into 1, ऐसा 10 times क्या होगा, तो ठीक है, चलो, देखते है, अब इस में लिमिट लगाओ, जहाँ जहाँ, x है, वहाँ, 1 रखो ती, इस x की जगा 1 रखोगे, तो 1 की power 10, minus 1, 1 की power 10, कितना होता है, 1 ही तो होता है अब ही बताया था, तो 1 minus 1, 1 की power 10, 1 minus 1, 1 minus 1 की अपता हो गया, 0, तो यहाँ पर आपने देखा left hand side limit कितनी आगी, 0, ठीक है, इसको कर लो, अब हम right hand side limit निकालेंगे, ठीक है बच्छो, तो right hand side limit का मतलब है, limit x approaches to 1 plus, यानि कि आप x access पे 1 को approach कर रहे हो, आ कहां से रहो, right hand side से, तो x की value 1 से बड़ी होगी, यानि की x is greater than 1, तो function क्या चलेगा आपका, x square, यानि की limit किस पे लगीगा, x square पे, तो बस कुछ नहीं है, function में जहां जहां x आ रहा है, वहां 1 रख दो, तो x की आप 1 रख होगे, तो 1 की जगा 1 square, 1, ठीक है, तो आरे चल भी कितना आ गया, 1, बह x is equals to 1, f of x, पहले तो चेक करो function कौं सा लोगे, x is equals to 1 पे function क्या लोगे, ये वाना, यानि की x की पार 10, minus 1, और f of 1 निकाल ना है, और f of 1 निकाल ना है, और एक सी वान रख होगे, 1 की पार 10, 1, 1, 1, 1, 0, तो तो ध्यान से चेक करिए बच्छों, क्या, यहां पर, left-hand side limit ही, right- equal, नहीं आई, हाना की left-hand side limit, जो थी 0, वो function की value की equal है, 1 पे, ये भी 0, left-hand side function, उससे कोई मितलब नहीं, तीनों ही आपस में equal होने चाहिए था, जो की नहीं हुआ, ठीक है, तो, we can say that की, ये function x के less than, when x is less than 1, यानि की 1 से छोटे, जितने भी real number है, उसके लिए continuous है, 1 से 1 पे आके मार कर उठाना पड़ता होगा, आपको 1 पे ये graph तूट जाता होगा, एसे, समझ रो, 1 पे जो भी इसका graph होगा, I don't know, और हम इंट्रेस्ट भी नहीं बनाने में, ठीक है, वो सॉफ्टर साथ ने उसमें डाल के बड़क से बनाले ते कई बार मैं आपको बताये, ठ यहां दो प्लॉट कर रहे होगा, तो पेन को उठाना पड़ेगा, ठीक है? और पैन को उठाके कहा ले जाना पड़ेगा? उठाना क्या पड़ेगा, जी दू जी दू आरियो आई उसने लेल तो इतना आपको ध्यान नी दिन है, बेरल, तो जो हमने पताया उस पे लिए उस अगया, तो लिए नहीं आई है, तो ले फंक्शन, तो एक सब्सक्राइब लिए तो आप सुन, उसने क्या बोले ता, इसकस्ट आप दिसक्स अप दिसक्टिनुटिटी तो आप फाईनली क्या लिखोगे? आप फाईनली क्लाइन लिखोगे, लिखो अपनी कॉपी में, तो लिखे, from the above observations, it can be concluded that x is equals to 1 is the only point of discontinuity of f. कर लो.